Welcome to crazy GK stream. आज की क्लास में हम पढ़ेंगे उत्तर प्रदेश सामान्य ज्ञान। देखिए, इससे पहले की क्लास हमारी हो चुकी है और उसमें हमने भौतिक विभाजन के बारे में पढ़ा था और भौतिक विभाजन के आधार पर उत्तर प्रदेश को तीन भौगोलिक क्षेत्रों में बांटा था। पहला था भाबर एवं तराई क्षेत्र, दूसरा था गंगा यमुना का मैदान और तीसरा था दक्षिण का पठारी भाग। भाबर और तराई क्षेत्र की हमने बात की थी और कल इसे कवर किया था। तो आज हम शुरू करेंगे गंगा यमुना का मैदान। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, दक्षिण के पठारी क्षेत्र और उत्तर के भाबर तराई क्षेत्र के मध्य जो क्षेत्र है उसे मैदानी क्षेत्र या गंगा यमुना का मैदानी दोआब कहा जाता है। दक्षिण में जो पठारी क्षेत्र है और उत्तर में जो भाबर तराई क्षेत्र है उसके मध्य जो क्षेत्र है ना, उसको मैदानी क्षेत्र या गंगा यमुना का मैदानी दोआब कहा जाता है। अब ये दोआब किसे कहते हैं? तो जो दो नदियों के बीच की जो भूमि होती है, जो उपजाऊ भूमि होती है, उसे बोला जाता है दोआब। तो दोआब क्या है? दो नदियों के बीच की भूमि। गंगा यमुना का जो मैदान है वो जलोढ़ मिट्टी से बना है। जलोढ़ मिट्टी को हम कोप मिट्टी भी कहते हैं। तो गंगा यमुना का जो मैदान है वो कैसी मिट्टी से बना है? जलोढ़ मिट्टी के द्वारा ये बना है। जलोढ़ मिट्टी को हम कोप मिट्टी भी बोलते हैं। यह मैदानी क्षेत्र तराई क्षेत्र के दक्षिण में अवस्थित है। तो जो गंगा यमुना का मैदान है वो तराई क्षेत्र के दक्षिण में स्थित है। इस क्षेत्र का निर्माण कैसे हुआ? गंगा एवं उसकी सहायक नदियों जैसे यमुना, रामगंगा, गोमती, घाघरा, शारदा, ताप्ती और गंडक आदि के द्वारा जमा की गई कोप मिट्टी या जलोढ़ मिट्टी, कीचड़ एवं बालू के द्वारा इसका निर्माण हुआ। गंगा यमुना के मैदान की जो औसत ऊंचाई है वो कितनी है? 300 मीटर है। तो गंगा यमुना के मैदान की औसत ऊंचाई कितनी है? 300 मीटर। गंगा यमुना के मैदान का पश्चिमी जो भाग है उसका ढलान है उत्तर से दक्षिण की ओर, और पूर्वी भाग की यदि हम बात करें तो पूर्वी भाग का ढलान है दक्षिण से पूर्व की ओर। अब देखिए, संरचना के आधार पर जो गंगा और यमुना का मैदानी क्षेत्र है उसे दो उपभागों में विभाजित किया गया है। पहला है बांगर क्षेत्र और दूसरा है खादर क्षेत्र। सबसे पहले हम बात करेंगे बांगर क्षेत्र की। तो बांगर क्षेत्र क्या है? जहां नदियों के बाढ़ का पानी नहीं पहुंच पाता है और जहां पर पुरानी कोप मिट्टी का जमाव हो गया है। इस क्षेत्र की जो भूमि होती है वो ऊंची होती है। खादर क्षेत्र की बात करें तो इसका जो निर्माण है वो नई जलोढ़ मृदा के द्वारा होता है। यह क्षेत्र प्रतिवर्ष बाढ़ द्वारा प्रभावित होता है। अगर बांगर क्षेत्र और खादर क्षेत्र में दोनों में कंपैरिजन किया जाए तो जो खादर क्षेत्र है वो बांगर क्षेत्र की अपेक्षा अधिक उपजाऊ होता है। अब बात करते हैं दक्षिण के पठारी भाग की। तो दक्षिण के जो पठारी भाग है यूपी का, उसका जो क्षेत्रफल है वो कितना है? 45,200 वर्ग किलोमीटर।
दक्षिण के पठारी क्षेत्र को बुंदेलखंड का पठार भी कहा जाता है और ये दक्कन के पठार का भाग है। मिर्जापुर और सोनभद्र के पठारी क्षेत्र में कैमूर और सोनाकर की पहाड़ियाँ अवस्थित है। इन पहाड़ियों की ऊंचाई की बात करें तो ये 600 मीटर से भी अधिक ऊंची है। अगर इनमें सर्वोच्च चोटी की बात करते हैं तो ये है सोनाकर। चंबल, बेतवा, केन, सोन एवं टोंस इस क्षेत्र में प्रवाहित होने वाली प्रमुख नदियां हैं। इस क्षेत्र की अगर प्रमुख फसलों की बात करते हैं तो ये है ज्वार, चना और गेहूं। तो चंबल, बेतवा, केन, सोन और टोंस इस क्षेत्र में प्रवाहित होने वाली प्रमुख नदियां हैं, याद रखेंगे। और इस क्षेत्र की प्रमुख फसलें कौन कौन सी है? ज्वार, चना और गेहूं। अब देखिए उत्तर प्रदेश के दक्षिण पठार की सीमा किस किस तरह से लगी हुई है, तो इसकी जो उत्तरी सीमा है उस पर है गंगा यमुना नदी। दक्षिणी सीमा की बात करते हैं तो विंध्यन पर्वत श्रेणी है। पूर्वी सीमा की बात करें तो केन नदी है और पश्चिमी सीमा की बात करते हैं तो यहाँ पर है बेतवा नदी। तो दोस्तों आज की क्लास में इतना ही। कल की वीडियो में हम पढ़ेंगे बुंदेलखंड का पठारी क्षेत्र और बघेलखंड का पठारी क्षेत्र। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब आप कर सकते हैं ताकि जो आने वाली क्लासेस हैं हमारी उसकी जो नोटिफिकेशन है आपको मिल सके।